ये आकाशवाणी है। Hosle कार्यक्रम के अंतर्गत लीजिए सुनिए कठिन कार्य के सुफल विषय पर बातचीत शोधार्थी श्री कशिश सिंघल से, जो कि दिल्ली विश्वविद्यालय की शोधार्थी हैं। श्रोताओं, मैं kirti baid। कशिश, आरंभिक शिक्षा का आपका सफ़र कैसा रहा?
प्राइमरी स्कूल तो मेरा था जो फिफ्थ क्लास तक था। उसके बाद जब मेरे को चश्मा लग गया, उसी फोर्थ क्लास में ही लग गया था।
हम्म।
चश्मा लगने के बाद मैं अपना सभी काम कर लेता था और स्कूल आना जाना अकेले करता था।
अच्छा।
नाइन्थ क्लास में मैंने साइकिल भी चलाई है।
हम्म हम्म।
उसके बाद मेरे को टेंथ क्लास तक आते आते दिन की रोशनी में दिखना केवल शुरू हो गया था। ट्यूबलाइट की रोशनी में मैं पढ़ नहीं पाता था और घर के बाहर रोशनी में बैठकर ही पढ़ना पड़ता था मुझे।
अच्छा, यानी धीरे धीरे आपकी दृष्टि जो विज़न है वो कम होता चला गया।
हाँ जी, बिल्कुल एक बीमारी जो है रेटिनल पिगमेंटोसा, इसके अंदर ऐसा ही होता है। ये एक ख़ानदानी बीमारी है और इसमें आपको धीरे धीरे दिखना बंद होता जाता है।
हम्म। कम होने लगता है।
हाँ इलेवेंथ क्लास तक मेरे को राइटर की आवश्यकता एग्ज़ाम में पड़ने लगी।
जो पहले से ही बचपन से ही ब्लाइंड होता है तो उसे सभी चीज़ों की जानकारी भी होती है कि कैसे मुझे पढ़ना है, कैसे अपनी दिनचर्या को आगे बढ़ाना है, लेकिन अचानक से जब ये हो तो समस्याएं बहुत सारी होती है।
हाँ हाँ। जी बिल्कुल, ये मैंने अपनी एक रिसर्च में भी पढ़ा है जो कि देहरादून में प्रकाशित हुई थी।
तो हम्म। हम्म।
उसमें ये कहा गया है कि जो जन्मांध होते हैं उनको उतनी दिक्कत नहीं होती कि वो अपने जन्म से ही इस चीज़ की आदत डाल चुके होते हैं और उनको आने जाने में, चलने फिरने में भी, बाहर आने में कोई दिक्कत नहीं होती।
हम्म। हम्म। परेशानी कम होती है।
क्योंकि आपने बाहर भी देखा होगा बहुत सारे जो ब्लाइंड्स होते हैं वो मेट्रो में, बसेस में सफ़र कर लेते हैं।
हम्म।
लेकिन मुझे इस सब में बहुत दिक्कत आती है क्योंकि मेरी जो आई साइट है वो लग, लगभग 2010 के आसपास उसके बाद से ज़्यादा कम हो गई है।
हम्म। धीरे धीरे शोध के दौरान तो और भी समस्याएं आई होगी।
शोध के दौरान नई नई किताबों को पढ़ना पड़ता है, जिन सभी किताबों की रिकॉर्डिंग भी आसानी से अवेलेबल नहीं हो पाती है।
हम्म। हम्म। हाँ, क्योंकि यहाँ तक की जर्नी थी, सबकी किताबें एक सी है, जो सिलेबस है वो एक सा है, तो रिकॉर्डिंग्स हमें किसी न किसी संस्था के ज़रिए मिल सकती है। लेकिन शोध के दौरान ये समस्या है कि सबका विषय अलग अलग है, सबकी किताबें अलग है, सबको नई तरह की चीज़ें पढ़नी है, तो वहाँ समस्या ज़्यादा है।
बिल्कुल। हाँ। हम्म।
वहाँ रिकॉर्डिंग हमें किसी संस्था के ज़रिए से नहीं मिल सकती। तो यहाँ तकनीक भी कहीं ना कहीं आपकी सहायक रही या सिर्फ रिकॉर्डिंग के ज़रिए ही आप शोध को आगे बढ़ाते रहे?
जो एमए के जो स्टडी मटेरियल होता है वो तो हमें रिकॉर्डिंग रूप में अवेलेबल हो जाता है।
हम्म।
फिर भी मैंने जो बीए की जो किताबें थी वो केवल अपनी मम्मी से पढ़वाता था और उसको याद करता था, क्योंकि मुझे उस समय तक ये पता ही नहीं था कि रिकॉर्डिंग में भी बुक्स अवेलेबल होती है।
हम्म। हम्म।
तो मेरे को केवल एमए के जो दौरान किताबें मिली इग्नू की, वो मुझे रिकॉर्डेड फॉर्मेट में प्राप्त हुई थी।
हम्म। हम्म।
इन किताबों को पढ़कर मैं रिसर्च करना चाहता हूँ।
हम्म।
कुछ औद्योगिकरण से संबंधित उपन्यासों की आवश्यकता उसमें पड़ेगी और वो उपन्यास लाइब्रेरी में प्रिंट फॉर्म में तो अवेलेबल हो जाते हैं, परंतु उसको रीड करवाना।
हम्म।
इस सब में दिक्कतें आती हैं।
हम्म।
तो उसके लिए मैं एक टेक्नोलॉजी का सहारा लेता हूँ। एक सॉफ्टवेयर आता है मोबाइल एंड्रॉयड में, वो पहले फ्री था, अब उसका पेड वर्जन आ गया है।
हम्म। हम्म।
नाइन्टी रुपीज़ पर मंथ में वो एक सब्सक्रिप्शन देते हैं, जिसके अंदर आपको कोई भी पीडीएफ अगर हो, कोई उपन्यास अगर आपके पास पीडीएफ में स्कैन हुआ हुआ है, तो आप उसको उस एप्लीकेशन में इंसर्ट करके एक ओसीआर टेक्नोलॉजी आती है, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर कहते हैं उसे, रिकग्नाइजेशन या रीडर ऐसे ही कुछ होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
उस टेक्नोलॉजी की मदद से हम किसी भी कागज़ पर जो टेक्स्ट होता है उसको रिकॉग्नाइज करते हैं कंप्यूटर द्वारा और इसको ऑडियो फॉर्मेट में बना करके पढ़ सकते
हम्म। पढ़ सकते हैं। रिकॉर्डिंग के लिए जूझना पड़ता है, उन विद्यार्थियों को मदद मिल सकती है इससे।
बहुत मदद मिलेगी उससे। इसमें आपको पीडीएफ की स्कैन कॉपी आवश्यक होगी।
यानी पीडीएफ के ज़रिए इस सॉफ्टवेयर की सहायता से बहुत सारी किताबों को आप पढ़ सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
जो समस्याएं पहले दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को हो रही थी कि रिकॉर्डिंग करने के बाद ही वो पढ़ाई कर सकते थे, लेकिन यहाँ उनकी ये समस्या सुलझ सकती है। टाइपिंग की आवश्यकता भी होती है शोध के दौरान, तो उसका हल आप कैसे निकालते हैं?
जब मैं टाइपिंग करता हूँ और हिंदी में टाइप करता हूँ तो लोग अचंभित हो जाते हैं कि एक ब्लाइंड शोधार्थी जो है वो हिंदी में टाइप कैसे कर पा रहा है, वो भी इतने लंबे लंबे मैसेज।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उसका जो एक तरीका है, गूगल इंडिक कीबोर्ड के द्वारा आप लैंग्वेज को हिंदी लैंग्वेज पे सेट करके आप अगर बोलते हैं तो वो उसमें टेक्स्ट फॉर्मेट में शो कर जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो व्हाट्सएप पे भी मैं इसी तरह चलाता हूँ।
हम्म।
तो अगर ज़्यादा बड़ा होता है तो मैं बाहर से करवाता हूँ मार्केट वगैरह से, नहीं तो फिर मैं खुद ही कंप्यूटर पे टाइप कर लेता हूँ।
हम्म। फ़ोन आप कैसे ऑपरेट करते हैं?
फ़ोन तो टॉकबैक से जनरली जितने भी ब्लाइंड लोग होते हैं वो सब टॉकबैक के थ्रू ही अपना स्मार्टफोन यूज़ करते हैं।
हम्म। तो लैपटॉप में भी ये सुविधा होती?
लैपटॉप में हाँ, एक सॉफ्टवेयर आता है और भी जो विंडोज़ का नरेटर है वो इतना खास नहीं करता इस।
हम्म। आप कंप्यूटर में दक्षता रखते हैं, तो ये दक्षता आपकी किस तरह शोध में मदद करती रही?
हम्म। 2008 में हमारे यहाँ पहली बार कंप्यूटर आया था घर में और उसके बाद से ही मेरी कंप्यूटर में रुचि रही है।
हम्म। हम्म।
मैं विंडो इंस्टॉलेशन वगैरह के लिए कभी भी इंजीनियर को घर पे नहीं बुलाया और पार्ट्स वगैरह कभी चेंज होने होते थे तो मैं अपने किसी फ्रेंड को बुला लेता था, कभी भी इंजीनियर को नहीं बुलाया क्योंकि मुझे खुद इंटरेस्ट था।
हम्म।
तो मैंने कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स 2018 में किया, P M K V Y.
Computer hardwares की आप बेहतर जानकारी रखते हैं, हार्डवेयर की समझ आपके भीतर कैसे डेवलप हुई?
जब कंप्यूटर में डिस्प्ले नहीं आती या कुछ प्रॉब्लम आती है हार्डवेयर की, मुझे लगता है कि इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई है, तो उसमें अलग अलग खराबी के अलग अलग इंडिकेशन होते हैं।
हम्म।
जैसे विंडोज़ ना खुलना या फिर कीबोर्ड में लाइट ना आना, तो उसकी एक परेशानी ये होती है कि रैम में आपकी समस्या आ गई है या मदरबोर्ड ढंग से काम नहीं कर रहा है।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले हम रैम को और उसको जब स्क्रू को खोलते हैं तो मैं उसको चीज़ों को छू छू के पहचानता हूँ और रैम का जो स्लॉट होता है वहाँ पर दो या चार स्लॉट होते हैं, क्योंकि रैम जो होती है वो डी डी आर थ्री भी आती है, डी डी आर फोर भी आती है लेटेस्ट कंप्यूटर में।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो डी डी आर थ्री की जो रैम होती है, जब उसका स्लॉट मैं छूता हूँ तो पता लग जाता है वहाँ पे रैम है, उसको मैं खोलता हूँ।
हम्म। तो छूने से पता चल जाता है कि कौन सी रैम होगी।
हाँ, हर एक पार्ट का एक मॉडल होता है अलग अलग, तो इस वजह से मेरे को ये पता लग जाता है कि ये डी डी आर थ्री की रैम है या डी डी आर फोर की, क्योंकि डी डी
हम्म। अच्छा, छूने से आप आपको पता चल जाता है।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि उनके साइज़ बिल्कुल अलग होते हैं।
हम्म।
रैम में तीन चार जनरेशन आई थी, D D R one, D D R two, D D R three, D D R four, जिसमें डी डी आर वन का साइज़ सबसे बड़ा होता था और उसके कैपेसिटर और रेजिस्टेंस ये सब बड़े बड़े होते थे।
हम्म।
और बाद में रैम का साइज़ भी छोटा कर दिया गया और आप टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा एडवांस होती जा रही है, रैम का साइज़ उतना छोटा होता जा रहा है।
हम्म।
हाँ, मदरबोर्ड पर जब आप देखेंगे तो जितने भी वायर्स होते हैं वो मदरबोर्ड पे कनेक्ट होते हैं और मैं छू करके उनको पहचानता था कि इस साइड जो होगा वो पावर का ऑन ऑफ का वायर लगा हुआ है और इस साइड आपका यूएसबी केबल का वायर लगा हुआ है।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
फिर एक साइड पीसीआई स्लॉट्स होते हैं जिसके ऊपर अगर आपने कोई ऑडियो कार्ड एक्सटर्नल लगा रखा है तो ठीक है, नहीं तो वैसे तो इनबिल्ट ही आपके मदरबोर्ड में ऑडियो कार्ड होता है।
हम्म। हम्म।
मेरे से कोई काम नहीं हो पाता है तो मैं किसी को बुला लेता हूँ जो मेरे दोस्त होते हैं इंजीनियर, वो मेरी सहायता इसमें कर देते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, आप है हिंदी के शोधार्थी लेकिन आप इंजीनियरिंग के सारे काम कर लेते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स का भी जानकारी रखते हैं आप?
हाँ, इलेक्ट्रॉनिक्स की मेरे को पूरी जानकारी है लगभग।
हम्म।
मेन जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, जैसे घर के बोर्ड हो गए, ये सब तो मैं नहीं करता क्योंकि उस करंट आने का खतरा रहता है। लेकिन जैसे कूलर हुआ, उसका खटका निकाल के आप अलग से उसमें रिपेयरिंग कर सकते या फिर आपके जो घर पे कोई और अप्लायंसेस हुआ, प्रेस हुई या ये सब है, तो बचपन से ही मुझे खोलने का और ठीक करने का या उसकी मोटर निकालने का, जैसे टॉयज़ होते थे बच्चों के, रिमोट कंट्रोल कार होती थी, उसको हम मैं मोटर निकाल लेता था जब वो ख़राब हो जाती थी और उससे फ़ैन बना लेता था, पंखड़ी लगा करके जो बच्चों की एक दो रुपए की बचपन में मिलती थी, उसको फ़ैन जोड़ करके और सेल से चलाता था उसको।
हम्म। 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 शौक रहा है। हम्म। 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 हम्म हम्म।
और आजकल बैटरियों से भी चलने लगी है वो, तो बैटरी से भी मैं चलाता था।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब बचपन से ही मुझे शौक थे इलेक्ट्रिसिटी में।
ये हम्म। हम्म हम्म।
तो मैंने कभी सोचा कि इथिकल हैकर मैं बन सकता हूँ, परंतु इथिकल हैकर बनने के लिए भी जो लैंग्वेज होती है उसके अंदर कोडिंग करनी पड़ती है और वो कोडिंग करना, कहीं से देख करके लिखना, ये मेरे लिए संभव नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो इथिकल हैकर बनने का भी सपना नहीं हो पाया।
तो श्रोताओं, ये था हमारा कार्यक्रम हौसले कठिन कार्य के सुफल विषय पर हम बातचीत कर रहे थे शोधार्थी कशिश सिंघल से। अगले गुरुवार आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे यानी kirti baid को अनुमति दीजिए। नमस्कार।